बेड़ा गर्क हमने किया या वसुंधरा राजे ने किया?
मैंने मैंने आपके सर्वे की बात की, श्रद्धा मना अंजना ओम कश्यप जी।
बेड़ा गर्क उन 4300। लेकिन Ravi Shankar Prasad जी, ये भी सच्चाई है कि 10-20 सीटें ज्यादा आ गई क्योंकि लास्ट में आपने हनुमान जी को उतार लिया था राजस्थान की जमीन पर।
हनुमान जी कौन है भाई?
आपने ही हनुमान जी का नाम किया, अली बजरंग बली को लेकर आए।
अरे नहीं नहीं, ये ये आपने देखिए, आज मैं फिर कहूंगा, नतीजे आ गए हैं। हमारे तीनों सरकार, तीनों मुख्यमंत्री ने बहुत ऐतिहासिक काम किया। बीमारू स्टेट से राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश को बाहर निकाला। तेरह साल से शिवराज सिंह चौहान, पंद्रह साल से आ, हमारे रमन सिंह जी, वसुंधरा जी, और IT मंत्री के रूप में मैं जानता हूं अंजना जी, वसुंधरा जी ने जो ई गवर्नेंस में काम किया है उसकी ग्लोबल तारीफ हुई है। नतीजे नतीजे आपके सामने में।
वही जो जीता वही सिकंदर।
हाँ बिल्कुल, कोई बात नहीं।
कांग्रेस मुक्त भारत के आपके स्लोगन को क्या जनता ने नकार दिया, चाहे 4337 वोट ही क्यों ना हो?
देखिए, मैंने पहले ही कहा, मैं उनको बधाई दे दिया। चुनाव का जो भी रिजल्ट आता है उसे हम बहुत विनम्रता से स्वीकार करते हैं। हम राहुल गांधी नहीं है, कांग्रेस पार्टी नहीं है कि उन्नीस से ही हमारे पीछे पड़े रहते हैं, ठीक है। उनको हमारे, देखिए, ये आप इस बात को तय करिए, अच्छा किया आपने सवाल किया।
हम्म।
जिस दिन रिजल्ट आए, हमारे प्रधानमंत्री ने ट्वीट करके कांग्रेस पार्टी को बधाई दी, उनकी जीत का सम्मान किया और जनता की शुक्रगुजारी की। और, और सोनिया जी और राहुल गांधी को एक साल लगे चौदह में हमें बधाई देने में।
दो हज़ार
ये भी आपने देखा है, सोचने सोचने की, क्योंकि वहां विरासत का दम्भ है कि देश को तो हमें ही चलाना है, हमें जनता पर विश्वास है।
2019 को सवाल के सवाल को मैं आगे के लिए रखती हूं। अब जरा राफेल पर आते हैं सर,
कितना आगे कर रखेंगे उसको, चलिए कोई बात नहीं, चलिए आप बढ़िए।
राफेल मुद्दे पर आते हैं और शुरुआती जीत जरूर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से हुई जिसमें कहा गया कि शक की गुंजाइश नहीं है, लेकिन फिर विपक्ष घेरने में कामयाब रहा सर, क्योंकि उनका ये कहना था कि आप लोगों ने गलत जानकारी दी जिसकी वजह से अब पीएसी के मुद्दे पर क्यूरेटिव के लिए आपको कोर्ट में पहुंचना पड़ा है।
देखिए, क्योंकि आपका चैनल सबसे तेज चैनल है, तो आपके इस प्रश्न का थोड़ा मुझे विस्तार से उत्तर देने देश जाने।
हम्म।
कांग्रेस पार्टी ने राफेल के नाम पर झूठ परोसा, झूठ बताया, और इतनी भी शर्म नहीं है कि वो माफी मांगे जब सुप्रीम कोर्ट में सब कुछ बेनकाब हो गया। सुप्रीम कोर्ट के निर्णय ने क्या क्या कहा है, पर इस बात को समझिए, मैं पीएससी को ही बताऊंगा। नंबर एक, देश की वायुसेना को सुरक्षा के लिए मारक जहाजों की जरूरत है। दो हज़ार पाँच से दो हज़ार बारह तक अनावश्यक विलंब किया गया और बाद में टेंडर आने के बावजूद इसको डिले किया। नंबर तीन, हमने पूरे निर्णय की प्रक्रिया को जांचा है, ये निर्णय की प्रक्रिया बिल्कुल सही है। नंबर चार, इसमें कोई कमर्शियल वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं है। और हमने एयरफोर्स के पदाधिकारियों को भी बुलाया कि दे, और उन्होंने ये भी कहा कि देश के सामरिक हित में जांच थोड़ी गंभीरता से होनी चाहिए।
तो यह है सुप्रीम कोर्ट का फैसला, Rahul Gandhi के सारे तर्क। और देखिए, मैं आपसे एक बात कहूंगा, जिस तरह की बेशर्मी की जबान Rahul Gandhi ने हमारे प्रधानमंत्री के बारे में की है, जो कि एक ग्लोबल लीडर हैं, जिनकी ईमानदारी की पूरे हम लोग देश जानता है, वो कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष से उम्मीद नहीं थी। और जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट पे हमला बोला निर्णय के बाद, वो इससे भी अधिक दुर्भाग्यपूर्ण था। सीधा इस झूठ के लिए Rahul Gandhi को, कांग्रेस पार्टी को माफी मांगनी चाहिए। अब आपके पीएसी के विषय को हम एक्सप्लेन कर देते हैं। भारत सरकार की ओर से बताया गया था कि हमने इस पूरे प्राइसिंग को, डिटेल को सीएजी से शेयर किया है, और प्रक्रिया ये होती है कि सीएजी की रिपोर्ट आती है तो पीएसी उसे एग्जामिन करती है और वो फिर संसद के सामने जाता है। तो ये प्रक्रिया के विषय वस्तु बताया गया था। सुप्रीम कोर्ट से ये इनएडवर्टेंट मिस्टेक हुआ है, उसको उन्होंने वॉज कर दिया, it was examined, हाँ, हैज बीन एग्जामिन्ड।
हैज बीन,
तो उसको करेक्शन के लिए मैं दरखास्त दे दिया, मैं छुपाने की क्या बात है। लेकिन पीएसी गया या नहीं गया, सीएजी गया या नहीं गया, इससे पूरे निर्णय की प्रक्रिया पर असर इसलिए नहीं पड़ता है कि सुप्रीम कोर्ट ने स्वयं पूरे निर्णय की प्रक्रिया को देखा है। इस बात को समझिए। और पूरा जो लिटिगेशन था वो भी प्रायोजित था सुप्रीम कोर्ट ने। आज सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया है, लेकिन जिस तरह का अस्तरहीन, अ, एक प्रकार से सुप्रीम कोर्ट पर हमला किया गया, वो कम से कम Rahul Gandhi से उम्मीद नहीं थी।
इज और हैज बीन, ये वाकई ग्रामर की गलती थी या फैक्ट्स को इस तरह से पेश किया गया था? क्योंकि यही आरोप है, यही आरोप है सर।
देखिए, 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 ऐसा है, कांग्रेस पार्टी के तिनके को आप मत पकड़िए। आज तक सबसे तेज चैनल है, थोड़ा तथ्यों की परख कर ले। हमने पिटीशन जो फाइल किया उसको देख लीजिए, उसमें क्या भारत सरकार की ओर से कहा गया स्पष्ट है।
पर ये एक हथियार, एडिशनल हथियार नहीं सर उनके हाथ में मिल गया, क्योंकि वो यही कह रहे हैं कि पर्जरी फाइल करना, मतलब, अ, रन करना चाहिए कोर्ट सरकार पर, सुप्रीम कोर्ट को।
देखिए, देखिए, फिर मैं आपसे कह, आ, आप, आप तो यही तो मैं कहूंगा कि सुप्रीम कोर्ट के सामने कांग्रेस पार्टी चली जाए, किसने मना किया है? हिम्मत क्यों नहीं है? ये तो मैं कह रहा हूं। कांग्रेस पार्टी को तो अधिकार था कि सुप्रीम कोर्ट चली जाती, वो अपने मोहरों और प्यादों के साथ खेल रही थी। आज उनके मोहरे पिट गए, बुरी तरह से पिट गए। इसलिए फिर कहा, सुप्रीम कोर्ट का पूरा फैसला जरा भी पीएसी के उस पर नहीं डिपेंडेंट है।